नमस्कार दर्शकों उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे और अपने कृषि के कार्यों की तैयारी कर रहे होंगे। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि गेहूँ को बहुत अधिकांशतः किसानों ने बुआई कर ली है और बुआई करने के बाद बहुत सारे लोगों की ये पहली समस्या रहती है कि गेहूँ में हम खाद कितनी डालें, कौन कौन सी डालें, पानी कब चलाएँ और कैसे इसकी बेहतर उत्पादन लें। तो आज की इस वीडियो में बहुत सारे मित्रों ने पूछा था कि सर आप जैविक खेती पे बताते हैं, लेकिन उनको भी बताइए जो केमिकल फार्मिंग करते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं दोनों चीज़ें बताऊंगा, एक उनके लिए जो जैविक फार्मिंग कर रहे हैं, जैविक खेती कर रहे हैं, और दूसरा उनके लिए जो केमिकल फार्मिंग कर रहे हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आगे वाले आने वाली वीडियो मिस ना हो, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो आपको मिलती रहे। मित्रों, जैसा कि आप खेत देख रहे हैं, लगभग अधिकांशतः जगहों पे गेहूं की फसल इस तरीके की हो गई है और अब किसान फैसला लेगा कि हमें पानी कब चलाना है और कैसे देना है। तो मित्रों, पहली बात तो ये है कि और खाद को कौन-कौन सी खाद डालें और कितनी डालें। पहले हम बात करें पानी चलाने की, तो गेहूं में जो पहला पानी आप चलाइएगा, प्रयास करिएगा कि पानी बहुत हल्का दें। एक हल्की सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है गेहूं की पहले पानी में। पहला पानी 20 से 25 दिन के बाद, 20 से 20 से 30 दिन के बीच में दिए दिया जाता है। और ये तय कर लीजिए कि खेत में नमी ना हो तब दीजिए। यदि नमी है, नमी बरकरार है तो पानी देने की आवश्यकता नहीं है। पहला सिंचाई हल्की सिंचाई होनी चाहिए। दूसरी चीज़ें, यदि आप रासायनिक खेती करते हैं और डीएपी वगैरह डाल करके बो लिया है, तो पहली खाद जो डालते हैं, प्रयास ये करिए कि संतुलित खादों का प्रयोग करिए। अपने खेतों में बहुत ज़्यादा खाद मत डालिए। और पानी देने से पहले और पानी देने के बाद दोनों तरीकों में कौन सा तरीका अच्छा रहता है खाद देने के लिए, तो मैं यदि एडवाइस करूं आपको तो मैं ये कहूँगा कि पहली खाद में यदि आपका गेहूं पीला नहीं हो रहा है तो एक एकड़ में 20 से 25 किलो यूरिया या अधिकतम 30 किलो यूरिया आप डाल सकते हैं। और यदि आपको लगता है कि कहीं भी आपका गेहूं पीला हो रहा है, पीलापन की शिकायत है, तो अधिकतर किसान हमारे गेहूं की बुआई में जिंक का प्रयोग नहीं करते हैं। और यदि ऐसा दिखे कि गेहूं पीला हो रहा है तो यूरिया के साथ में प्रति एकड़ तीन के जी जिंक, जिंक आप मार्केट से ले सकते हैं, तीन के जी जिंक और यूरिया को मिला करके आप इसका स्प्रे, इसको छिट्टा दे सकते हैं। और पानी प्रयास ये करिए कि यदि आप इस समय छिट्टा दे रहे हैं तो प्रयास ये करिए कि आपकी भूमि जो है बहुत देर तक यदि नमी नहीं रखती है तो प्रयास ये करें कि आप पहले छिट्टा लगा दें। पहले छिट्टा लगा करके पानी यदि चलाएँगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि यूरिया घुलनशील होती है। जैसे ही पानी जाएगा, छिट्टा लगाएँगे, पानी देंगे तो जब पानी जाएगा तो यूरिया घुलेगी और घुल करके प्लांट को मिलना शुरू होगी, जिसका फ़ायदा आपको दिखेगा। यदि आपको ये लगता है कि आपकी फ़सल में पानी चार, तीन चार दिन तक नमी रहती है तो आप ऐसा कर सकते हैं कि उसके बाद भी आप चाहें तो दे सकते हैं। जब पैर जाने की स्थिति हो जाए खेत में तो आप दे सकते हैं खाद को, इन खादों को दे सकते हैं। और यदि आपका गेहूँ में आप यूरिया की स्प्रे करना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो यूरिया के को चाहते हैं कि हम स्प्रे करें, तो यूरिया को स्प्रे करते हैं तो यूरिया फास्फेट नाम का एक पैकेट आता है मार्केट में, जो एक केजी प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे होता है। आप कहीं भी इसका पता कर लें और मेरे, मेरा जो नॉलेज है उसके हिसाब से यूरिया सल्फास्फेट को एक केजी प्रति एकड़ यदि हम दें स्प्रे में तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आएगा। बाकी इंफॉर्मेशन जहाँ से आप खरीदेंगे यूरिया फास्फेट वो आपको दे देगा। दूसरी चीज़ें ये तो उन किसानों के लिए हो गई जो किसान रासायनिक खेती करते हैं। जो किसान जैविक खेती करते हैं उनके लिए यदि वो पहली बार कर रहे हैं तो मैं जैसा कि पहले भी कह चुका हूँ कि यूरिया को एकदम या रासायनिक खादों को एकदम से नहीं छोड़ना है, तो 30 परसेंट कम करके इन खादों को प्रयोग कर सकते हैं। और साथ ही इस पानी के साथ, पहले पानी के साथ आप चाहें तो सलरी का प्रयोग करना ना भूलें। सलरी दे सकते हैं आप। सलरी के साथ साथ यदि उपले का पानी आपके पास है तो उपले का पानी भी स्प्रे कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत बढ़िया जो है लाभ मिलेगा। और इसके साथ यदि आप ऑर्गेनिक प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो चार किलो भूमि पावर प्रति एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं। पानी देने से पहले या पानी देने के बाद दोनों ही कंडीशनों में डाला सकता है, डाला जा सकता है। इसके साथ आप यूरिया की आधी मात्रा का प्रयोग कर सकते हैं और साथ ही इसके छः सात दिन बाद ग्रो और नाइट्रोकिंग का स्प्रे आपके खेतों के लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। टॉप ड्रेसिंग कर लीजिए, जब खेत में स्प्रे करने लायक समय हो जाए तो ढाई सौ एम एल ग्रो, ढाई सौ एम एल नाइट्रोकिंग की स्प्रे करेंगे तो आपको बेहतर परिणाम मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। जय हिंद, जय भारत।